नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुड धर्मार्त पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाहा रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, चैत्र मास शनिवार की रात नमक से कर लेना आज की वीडियो में बताया ये उपाय। हम नमक के उन उपायों के बारे में बताने वाले हैं, जो बहुत ही सरलसे और अचूक उपाय है। इन उपायों को यदि आप शनिवार के दिन दो या चार मिनट निकाल करके कर देते हैं, तो मान के चलिए आपके जीवन में खुशहाली आएगी। आप अपने जिस काम को शुरू करेंगे, उस काम में आपको सफलता हासिल होगी। दोस्तों, तंत्र प्रशास्त्र और जोतिश शास्त्र में नमक को बहुत ही उत्तम बताया गया है। कहते हैं, यदि य पूजा पाठ में यदि नमक का प्रयोग ना किया जाए, तो उन पूजा पाठों को पूरी तरह से संपन्न नहीं समझा जाता है। जहां पर नमक आपके स्वास्थे के लिए बहुत ही अच्छी मानी गई है। दूसरी तरफ उपाए बहुत ही कारगर समझा गया है। कहते ह नमक का सही उपाए किसी भी मनुष्य की बंद किसमत के ताले को जल्द ही खोल सकता है। नमक के उपाए काफी आसान होते हैं। बस इनकी शर्तें ये होती हैं कि इनको आपको सही माहौल पर करना होता है। और मान के चलिए आपके जीवन में कैसे ही परेशानी हो और कैसे ही समस्या हो, हर तरह के दुख से आपको मुक्ती मिल जाती है और आपके जीवन में नमक के उपाय से सुख सम्रिध्य में वृद्ध होती है दोस्तो नमक के उन उपायों के बारे में हम आपको बताने वाले हैं जिन उपायों के बारे में धर्म, तंत्र, शास्त्र और कई तरह के शास्त्रों में लिखा हुआ है। और दोस्तों यकीन ये उपाय बहुत ही आसान से उपाय है। जिनको यदि आप करते हैं तो आप मान के चलिए। आपके जीवन में आप भी तरह की परिशानी में फंसे हुए हों, किसी भी तरह परिशानी से परिशान हों, या किसी भी तरह की दिक्कत से तूट रहे हों, हर तरह की. इसे आपको मुक्ती मिलना तय है. दोस्तों, यदि आप अपने जीवन में कैसी भी मनोकामना रखते हैं, जैसे मान लीजिए, आपके जीवन में कारोबार बंद था, तो नमक का वह उपाय कर लीजिए, जो हमारे धर्म शास्त्र में लिखा हुआ है. चारों और से आपके पास धन खींचा हुआ आएगा. नौक के उपाय से वो पूरी हो जाएगी. बस इस नमक के उपाय को शनिवार के दिन दो या चार मिनिट निकाल करके करना है. मान के चलिए दोस्तों, भगवान शिवजी के आशीरवाद से आपकी जो भी होगी, वो ही होगी. शिवदेव जी कृपा जीवन का हर दोहे जड़ से न और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दें और कॉमेंट बॉक्स में लिख दें. जय शिवदेव और दोस्तों एक काम कीजिएगा. कॉमेंट बॉक्स में अपनी राशी डालना मत भूलिएगा ताकि आपकी के अनुसार हमको को कोई का उपाय चलता है. जि जो नमक के हम आपको उपाय बताने आ रहे हैं, ये बहुत ही अचूक उपाय है, बहुत ही सरल उपाय है. परन्तु आपको इस बात का खास करके ध्यान रखना होगा, नमक के उपाय गलत किये जाए, तो इनका हमको दुष्ट असर देखना पड़ता है. क्योंकि तंत्र में ये बात साफ-साफ कही गई है कि नमक उपाय सोच समझ कर करना चाहिए, क्योंकि इसका लाब आपको जल्द मिल जाता है, इसका रिजल्ट भी जल्द मिल जाता है, परन्तु नमक के उपाय गलत मुहूर्थ पर करने पर इसका दुष्ट असर को देखने को मिलता है. कि पूजा नमक का उपाए जरूर ही किया जाता है। नमक का उपाए या पाठ में न किया जाए तो इनकी पूजा संपन्न नहीं मानी जाती है। दूसरी तरफ कहते हैं कि नमक का उपाए यदि गलत तरीके से किया जाए तो कई देवी देवता हो जाते हैं। इसलिए दोस्तो इस बात का खास ध्यान रखिएगा ये जितने भी हम आपको उपाए बताने आ रहे हैं उपाए को करने एक मुहूर्त है तो गलत से मत कीजिएगा एक बात को समझ लीजिए दोस्तों यदि आप किसी पंडित, किसी अस्ट्रोलॉजर, किसी के पास जाते हैं और उससे पूजा या उपाए करवाते हैं तो उसका जो लाब मिलता है, वो थोड़ा रुक रुक के मिलता है परन्तु किसी उपाए पूजा पाठ को आप खुद ही करेंगे उस पूजा पाठ को आप खुद ही सिद्ध कर देंगे तो उसका लाब आपको जल्द ही मिल जाता है उसका लाब हजारों गुणा आपको मिलता है तो दोस्तों ये जो नमक है तो बड़े सरल से उपाए परंतु इन कुक्रियाओं आपको सही मुहूर्थ पर करना होगा और एक बार यदि इनको आप करते हैं तो इन उपायों को करने के पश्चात आप पीछे मत हटिएगा इसलिए दोस्तों यदि आप अपने जीवन में खरीबी, परेशानी, इन सब चीजों से मुक्ति पाना चाहते हैं इस वीडियो को बिना अंत तक अपने ही नहीं, अपने पूरे परिवार के भलेगी देखिएगा चलिए दोस्तों, आपके उपायों के बारे में बताते हैं, परंतु है आपसे कि अभी तक आप वीडियो को लाइक कर दिया है, सबसे पहला उपाय जो है शत्रू से मुक्ति पाने उपाय दोस्तों, आप आज का समाज ऐसा समाज है, जब एक साधा जीवन भी जी रहे होते हैं तब भी आपके पडोसी, नाते, रिष्टेदार आपसे जलने लग जाते हैं और आपके खिलाफ करते हैं अब प्लैन है कि किस तरीके से आपको नुकसान पहुँचाते हैं तो दोस्तों, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है आपको बस करना है कि लगातार पांच शनिवार किसी भी शिव मंदिर, शिवा मंदिर जाने के पश्चात आपको वहाँ पर आपको बस एक दिया जलाना है, सरसों के तेल का और उसमें गिन के बस एक नमक डाल देना है इतना यदि आप शनिवार भी कर लेते हैं, तो मान के चलिए जी, कि वो हासिल होगी, कि जो भी शत्रू आपके पीछे पड़ा हुआ था, वो कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा क्योंकि दोस्तों, जिस मनुष्य को भी शनि महाराज जी का आशीरवाद हासिल हो जाता है कि चलिए उस मनुष्य के शत्रू, उसके पीछे भी है, उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते दूसरा उपाए है दोस्तों, घर से नकारात्मक शक्तियों को खत्म करने का ना वेह महा उपाए जो आपको बताना रहे हैं तो दोस्तों, इस उपाए को बहुत ध्यान से सुनिएगा आपका जो नकारात्मक शक्तिया है, काला जादू किसी ने करवाया, बंधन करवाया है और आप इस चीज से बहुत परिशान हो गए है आप चाहते हैं इन तरीके की परिशानी से आपको मुक्ति मिल जाए तो दोस्तों, किसी पंडित के पास पास की जरूरत नहीं है ये उपाए कर लीजिए और ये उपाए आपको करना है शनिवार की शाम को क्या-क्या आपको लेना है पहले तो आप एक मिट्टी का बर्तन, चाहे पीतल का बर्तन ले लीजिए परंतु लोहे का मत ठीक है, अब आपको क्या करना है 11 पांच कपूर, दो इलाइची हम फिर से रिपीट करते है दोस्तों, 11 नमक पांच कपूर और दो इलाइची को जलाना है इसका धुआँ, पूरे दिखाना है जब पांच कपूर और दो इलाइची की पूरी रख बन जाए जल के इस राख को किसी डिब्बे में रख लीजिए डिब्बे में आपको प्रति दिन थोड़ी-थोड़ी सी इस राख लेनी है और एक लोटे जल में लेकर के इसका छींटा जो है घर के मुख्य द्वार पर देना है यदि ये कर दिया, तो आपके घर पर भी नकारात्मक शक्तियों का वास्ता वो हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा और मान के चलिए देव जी के आशीरवाद से आपके घर की बरकत भी होगी तीसरा उपाय जो हम आपको बताने आ रहे हैं ये एक ऐसा उपाय है हर तरह के कश्ट से मुक्ति मिल जाएगी मान लीजिए आपको किसी बीमारी ने धर लिया है जिसका आप इलाज करा करा के ठक गए परन्तु उसका आपको कोई लाब नहीं मिल रहा है आप बहुत परेशान लिया है दिक्कत है आपके सामने तो इसमें आपकी कौन मदद कर सकता है तो इसमें किसी की आपको मदद चाहिए वो है भगवान भोलेनात देवों के देव महादेव बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने ये उपाय यदि आपने कर लिया जो आपको हम बताने आ रहे हैं तो देवों के देव महादेव का आपको आशीरवाद मिलेगा परन्तु उपाय को के लिए आपको लगातार पांच सपता शनिवार के दिन किसी भी शिव मंदिर जाना होगा पांच तक आप नहीं नहीं कर सकते तामसिक भोजन का मतलब है शराब, मदिरा, धुम्रपान इस पूजा को एक तरीके से तपस्या समझा जाता है उसका शरीर स्वस्थ हो गया है उसको रोगों से मुक्ति मिल गई है और उसके जीवन में हर की परेशानियां जो होती है वो खत्म हो जाती है तो आपको बस यही करना है कि प्रत्येक शनिवार को नहाना है, धोना है नहाने धोने के दो नमक लेनी है और किसी भी शिव मंदिर जाना है और इसको भगवान भोले नात उत्तर की तरफ खड़े हो करके अर्पित कर देना है और वहाँ पर आपको ओम नमः शिवाय का जाप एक हजार आठ बार करना है क्यों? एक हजार आठ हो गया, एक सो आठ हो गया यह भगवान जी का प्रिय नंबर है इतना यदि आपने कर दिया तो मान के चलिए दोस्तों, उपाय करने के पश्चात आपको महादेव का वो कृपा हासिल होगी वो वर्दान हासिल के आप रोगमुक्त हो जाएंगे आपके तनाव, परेशानी, दिक्कतों से जो आप जूंज रहे थे परेशान आप इनसे तो दोस्तों, बात पर कॉमेंट बॉक्स में लिख दें हर हर महादेव और अभी तक आपने कोई लाइक नहीं किया है, वीडियो को कर दें अब दोस्तों, मान लीजिए, आपका पहले व्यापार चल रहा था फिर व्यापार बंध हो गया, ठप पड़ गया, और आप इस चीज से बहुत परेशान है तो इसमें एक बहुत सरल सा उपाय बताया गया है तो एक बात को ध्यान रखिएगा जो व्यापार में हमको की सहायता चाहिए किसी देवता की जरूरत पढ़ती है, वो है भगवान भगवान गणेश जी का आपको आशीरवाद मिल जाए तो आपके जीवन में आपका व्यापार भी अच्छा चलेगा और आप बहुत ही अपने के साथ तो बस यही कि बुधवार के दिन गणेश भगवान जी के मंदिर जाना है गणेश भगवान जी के समक्ष आपको गाए के दूद से बना हुआ घी का दीपक जलाना है ये किसी भी बुधवार को आप कर सकते हैं और आपको एक लाल पोटली लेकर के लाल पोटली में आपको गिन के 21 नमक लेकर जानी है और 11 के जानी है और वो गनेश भगवान जी के दाएं चरणों से छुआ देना है पोटली को लेकर के आना है अपनी दुकान में के बरतन में या पीतल के बरतन में इसको जलाना है और इ गंगा जल से अपनी दुकान के प्रवेश द्वार पर मारना है। इतना यदि आप गणेश भगवान जी के आशिरवाद से आपका बड़ा व्यापार अब ठप पड़ा। व्यापार चल पड़े। अब शनिवार की को उसी गुलाब को किसी भी बहती हुई नदी में बहा दीजिए या किसी तालाब में बहा दीजिए। जो पाँच है इसको किसी लाल पोटली रख लीजिए। पाँच शनिवार की में पच्चीस नमक इकठ्था और इसी पच्चीस नमक को आपको अपनी तिजोरी में, अलमारी में या धन स्थान में जहां से आप व्यापार वगेरह करते हैं वहां पर रख देना है। आपके जीवन में जो भी धन संबंधित परेशानी थी, वो खत्म हो जाएगी। और माता लक्ष्मी जी के आशीरवात से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नती करेंगे। किसी ने आपके उपर काला जादू करवा रखा है, आपके दुश्मन आपका विनाश करना चाहते हैं। तो इन सब समस्याओं का एक ही इलाज, रामबान। इलाज हम आज के वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, उन्हें नीमबू के उपाए नहीं, बलकि हजारों साल पहले से प्रयोग होते आएं हैं, जो उपाए आज हम आपको बताने जा रहे हैं, वो है नीमबू के। नीमबू का प्रयोग करके, उससे आप अपनी हर समस्या का समाधान पा सकते हैं। यदि आप जोतिश शास्त्र या वास्तु शास्त्र की किताबों का अध्यें कर हैं, तो नीमबू के उपर पूरे ग्यारह अध्याय आपको मिल जाएंगे। तो इन सब को भगाने के लिए नीमबू कैसे रामबान की तरह काम करता है। ये सभी जानकार आपको वास्तु शास्त्र और जयोतिश शास्त्र की किताबों में मिल जाएगी, तो यदि आपका भाग्य सौ चुका है, आपके घर पर ऐसी शक्तियां आ गई हैं, जिनके कारण आपके घर में से लड़ाई होती रहती है, पति-पत्नी में बनती नहीं तो दोस्तों, आज जो उपाए हम आपको बताने जा रहे हैं, वो आपकी सारी समस्याओं का समाधान कर देंगे। होती है कि वो एक से एक बड़ी समस्या को छुटकियों में खत्म कर सकता है, आपकी कई परेशानियों को, कई बाधाओं को एक दम हमेशा के लिए आपके पास से हटा सकता है, तो यदि आप भी चाहते हैं कि आपका जीवन सुखमय तरीके से गुजरे, आपके जीवन में कम हो, आपके उपर माता लक्षमी का आशीरवाद हो, भगवान भोलेनाथ आपको आशीरवाद दे, तो इस वीडियो को बिना भगाए अंत तक देख ले, क्योंकि इस वीडियो आज आपको पता चलेगा कि कैसे नीमबू के दस उपाय करके आप अपने जीवन की हर परेशानी को खत्म कर सकते हैं, एक-एक उपाय के बारे में हम बताने जा रहे हैं, तो बहुत गंभीरता से इस वीडियो को पूरा देख लें, क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं, जो कि वीडियो भगा-भगा के देखते हैं, यकीन यदि आपने एक पॉइंट भी मिस कर दिया, तो आप अपना ही नुकसान कर लेंगे, हम ये वीडियो केवल आप लोगों के लिए इसी लिए लेकर आते हैं, क्योंकि हमारा एक ही मकसद है, जनहित, यदि हमारी कोशिश से किसी एक इनसान का भी भला हो जाता है, तो हम अपने आप को बहुत सौ भाग्यशाली समझेंगे, तो पह पहला उपाय है, बुरी नजर से बचने के लिए आप लोगोंने अकसर देखा होगा, जब तक रास्ते से गुजरता है, गाडियान जब चलती हैं, छोटी दुकाने होती हैं, बड़ी दुकाने होती हैं, उन सब में नीमबू और मिर्च तंगे हुए होते हैं, इसका मुख् भी लू चलती है, और आप अपनी जेब में प्याज रख लेते हैं, तब आपको लू नहीं लगती है, या जहां पर ज्यादा गर्मी होती है, वहां पर प्याज रखते हैं, तो प्याज गर्मी को सुख लेता है, यदि आपका अच्छा चल रहा है, और कोई आपकी दुकान पर नजर लगा देता है, आपके कारोबार पर नजर लगा देता है, तो उसका बुरा असर आपके काम काज पर पढ़ता है, कहा जाता है, कि बुरी नजर से हरा पेड भी सुख जाता है, इसी तरह जो चलता दोडता व्यापार होता है, वो तक बंद हो जाता है, यदि किसी व् खट्टा, मिर्च का तीखा गुण, बुरी नजर वाले व्यक्ति के एकागरता को भंग कर देता है, जिसे वो अधिक समय तक खुद को प्रभावशाली नहीं रख पाता है, ये हिंदू पुरान में साफ साफ लिखा हुआ है, जिसका मतलब है कि यदि आपका व्यापार चल र रहा है, और अपने पहले से ही नीम्बू टांग रखा है, तो ये सारा प्रभाव उल्टा उसके उपर पड़ जाएगा, और वो बरपश्चात हो जाएगा, इसलिए यदि आप कोई भी व्यापार करते हैं, नीम्बू और मिर्ची को जरूर टांग कर रखें, दूसरा जो अप्रियोग है, वो वास्तु दोश को मिटाने के लिए है, दोस्तों, हम वास्तु ज्यान का यदि आप अध्ययन करते हैं, तो उसमें एक पूरा चैप्टर नीम्बू के उपर लिखा हुआ है, पूरा एक अध्याय इसके उपर है, अध्याय नंबर 21 में नीम्बू के बार प्रण शुद्ध रहता है। प्रण शुद्ध रहता है। यदि आपके घर में नीमबू का पेड़ है, चाहे गमले में लगा लें, चाहे अपनी जमीन में लगा लें, आपके घर में नकारात्मक शक्तियों का वास नहीं होगा। और यदि आपको ऐसा लगता है कि आपके घर परिवार पर किसी ने काला जादू करवा दिया है, तंत्र मंत्र करवा दिये हैं, आप बहुत परिशान हो चुके हैं, घर की लड़ाई करकट को देख देख कर तब आपको हम बताने जा रहे हैं। वो सुनिएगा, पहले तो आप लोग सके हैं, तो नीमबू का पेड़ लगा दीजिए, परंतु वो रातों रात तो नहीं उकता, तो इसका दूसरा उपाय ये बताया गया है, हिंदू पुरान के अंदर की आपको अपने घर के चारों कोनों में एक-एक नीमबू रखना है आपको उल्टी मतलब बाइन दिशा से साथ चक्कर मारने हैं, और ये शनिवार के दिन करना है, फिर ये नीमबू ले जाकर किसी नदी या तालाब में बहा देना है, ये चार नीमबू नदी या तालाब में आप बहा दीजिए, आपके घर में जो भी गलत प्रभाव था, उनी नीमबू के साथ वो चला जाएगा, वो नीमबू अपने आप में इतनी ताकत रखते हैं कि वो अपने आप उन नकारात्मक शक्तियों को सोख लेते हैं और अपने साथ बहा कर ले जाते हैं, इसलिए कोशिश कीजिए कि तालाब या बहती नदी में ही इने बहाई तीस से हुए हैं, तो अब आपको एक चीज हम बहुत आराम से समझाने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा, और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। परंतु आपका सेलेक्शन नहीं होता है, तो इसके लिए वास्तु विज्ञान में उपाय साफ साफ लिखा है कि आपको हनुमान जी के मंदिर जाना चाहिए, ध्यान रखें, मंगलवार का दिन ही होना चाहिए, जब आप हनुमान जी के मंदिर जाएं, तो आप एक पाठ करें, पाठ करते हुए, जिस नीमबु में चार लॉंग गाड़ी है, उसको हनुमान जी महराज को अर्पित कर दें, यदि आप इतना कर लेते हैं, तो यकीन मानिए, जो आपके उपर बाधाएं आई हुई थी, बहुत दूर होंगी, यदि आपका मंगल अच्छा नह नहीं दे रहे हैं, तो आपका साथ देना शुरू कर देंगे, दुर्भाग्य जो आपके पीछे पड़ा था, वो सौ भाग्य में बदल जाएगा, परंतु हनुमान चालीसा मन में पढ़िये, बोल कर मत पढ़ियेगा, यदि आप हनुमान जी महराज के सामने जाकर इतना प पलता मिल सकती है, जिसके लिए आप तरस रहे थे, दोस्तों, ये सारी बाते हम आपको इसलिए बता रहे हैं, ताकि आप अपना और अपने पूरे परिवार का भला कर सके, तो आगे बढ़ने से पहले आप से रिक्वेस्ट करते हैं, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, और यदि आपने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सबस्क्राइब करके जरूर दबाईएगा, अब उपाए बताते हैं, यदि आपके घर में कोई छोटा बच्चा चाहे या बड़ा बुजर्ग है या आप खुद हैं, मान लीजिए, आपको सीने नजर लगा दी, जिसके कारण उसकी तबियत खराब रहती है, तो एक नीमबू, लीजिए, पीडित के सिर के उपर से साथ बार घुमाएं, केवल एक ही नीमबू लेना है, फिर ऐसे चाकू को ले लीजिए, जिसका कभी इस्तेमाल ना हुआ हो, उस चाकू से नीमबू को दो भाग में काट लीजिए, फिर उसको ले जाकर घर के बाहर या घर से कहीं दूर जमीन में गाड़ दीजिए, यदि आप केवल इतना कर दे, तो जो भी आपके उपर नजर लगी हुई होगी, वो नीमबू साथ उतार ले जाएगा, आपके उपर से वो नजर पूरी त बढ़ते हैं, तो आप जान पाएंगे कि नीमबू का यदि आप सही तरीके से प्रयोग करते हैं, तो आपको अपने व्यापार में शुद्धी देखने को मिलेंगी, कई लोग व्यापार जो करते हैं, उनका व्यापार जब चल रहा होता है, तो कई बार लोग नजर लगा देते हैं, जिसके कारण व्यापार एकदम से रुख जाता है, आप ठक जाते हैं, कि अब क्या करें, अब तो हम फस गए, तो दोस्तों, इसका बहुत सरलसा उपाय है, एक नीमबू को ले लें, अपनी दुकान में, ऑफिस में, उस नीमबू को एक चाकू से चार टुकडों में काट लें, अपनी दुकान के चार भागों में उन टुकडों को रख दें, सुबह के समय यह प्रक्रिया कीजिए, और शाम के समय उन चार भागों को उठा लीजिए, सुबह के वक्त आप 10 बजे या 11 बजे भी कर सकते हैं, शाम को 7 बजे के पश्चाद आपको उठाना ह को अलग-अलग चार लाल कपडों में बांधना है, और ले जाकर किसी भी नदी में बहा देना है, उससे ये होगा कि जो आपकी दुकान पे किसी ने नजर लगा दी थी, आप लोग तंग आ गये थे कि आपकी दुकान नहीं चल रही है, और आप इतना प्रयोग कर लेते हैं दौडने लग जाता है, ये वास्तु विज्ञान में भी लिखा हुआ है, वास्तु शास्तर की किताबों में साफ साफ लिखा हुआ है, अब हम जो आपको पाने जा रहे हैं, वो है छठा भाग्य को चमकाने का उपाए, दोस्तों, यदि आपका भाग्य आपका साथ नहीं आप बहुत मेहनत करते हैं, परन्तु आपको उचित परिणाम ठीक से नहीं मिल पा रहा है, तो यकीन मानिये, किसी ना किसी ने आपके उपर टोटका करवा रखा है, आप नौकरी की तैयारी कर्थक चुके हैं, फिर भी आपको नौकरी नहीं मिल रही है, और इस तरह की बा आपको नौकरी नहीं मिल रही है, या व्यापार में वृद्ध नहीं हो पा रही है, आपका घर बन नहीं पा रहा है, आप लोगों को कुछ नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव दिख रहा है, अंदर नकारात्मक शक्तियों का वास होता चला जा रहा है, तो केवल आपको ए ए योम श्री हनुमते यदी इस मंत्र का आप 108 बार जाप कर लेते हैं और उस नीमबू में आप 4 लौंग देते हैं तो आप नौकरी की तयारी करने के लिए जा रहे हैं इंटर्विू के लिए जा रहे हैं तब इस नीमबू को अपने में रख लीजिए अपने पर्स में रख लीजिए, अपनी जेब में रख लीजिए आपको ये पेपर देने जा रहे है तब तो ये सब अंदर ले जाने नहीं देते हैं तो अपने बैग में रख कर ले जाएगा यकीन जो दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ था वो आपके भाग्य के रूप में बदल जाएगा यदि आप नौकरी के इंटर्व्यू के लिए जा रहे हैं तो आपका वहाँ पर सिलेक्शन होना तैय है ये हिंदू पुराणों में साफ साफ लिखा हुआ है इस प्रक्रिया में आपको केवल तीन से चार रुपे का है परंतु यकीन मानिए इस प्रक्रिया को करने के पश्चाद आपका जीवन समवर सकता है ओम श्री हनुम्ते नमा यह एक ऐसा जब है जिससे मान लीजिए यदि आपका मंगल कमजोर था वो मंगल तुरंथ हो जाएगा परंतु इसका आपको 108 बार जाप करना होगा क्योंकि हनुमान जी महाराज को 108 अंक बहुत ज्यादा पसंद है 108 कोई भी क्रियाएं आप हनुमान जी के लिए करते हैं वो सफल होती है और यह क्रिया यदि आप नौकरी के सेलेक्शन के वक्त करते हैं इंटर्वियू के वक्त करते हैं किसी कॉम्पिटीशन के वक्त करते हैं तो आपको सफलता मिलना तै समझा गया है सात्वा है रोग से मुक्ती है तो यह अध्यापकों वास्तु घ्यान के तालीस नंबर पेज पर मिल जाएगा. यदि आपके घर ऐसा कोई रोगी व्यक्ति है, जो दवाई करा-करा के ठक गया है, अस्पताल जाकर पक गया है, और उसका रोग ठीक नहीं हो रहा है, वो परेशान हो चुका है कि अब मैं क्या करूँ? तो जो हम आपको आप बता रहे हैं, उसे आप शनिवार के दिन सकते हैं. आपको शनिवार के दिन ये करना है कि उस पिडित व्यक्ति के उपर से नीम्बू को साथ बार उतरना है. सर से लेकर पाव तक एक नीम्बू को साथ बार उतरना है. फिर एक चक्कू लेना है, उस चाकू को 21 बार उतारना है ध्यान रखिए, ये सारी प्रक्रिया जो आप करेंगे शाम के वक्त होनी चाहिए, शनिवार के दिन यदि आप शनिवार के दिन ये करते हैं, तो 100% ये काम करेगा ही करेगा आपने साथ बार नीम्बू को उतारा, 21 बार चाकू को उतारा उपर से नीचे, जब आपको उसे नीम्बू के चार टुकडे करने हैं और किसी चौराहे पर जाना है, जहां पर चार रास्ते हो, दाहिने बाएं आगे पीछे अब वहाँ पर अलग-अलग दिशाओं में उन नीम्बू के चार टुकडों को फेंक देना है और रात के वक्त ही है मतलब साथ बजे ये प्रक्रिया करिए, नौ बजे तक इस नीम्बू को ले जाकर फेंक दीजिए यदि आप इतना कर लेते हैं, तो उस रोगी के ऊपर यदि कोई बुरी आत्मा का वास होगा, मान लीजिए किसी ने तंत्रमंत्र करा रखा होगा, घर के बच्चे के ऊपर, आपके ऊपर, या किसी के ऊपर भी तो वो नकारात्मक शक्तियां उस पर से अपना वास हटा लेगी, वो व्यक्ति ठीक हो जाएगा रोगी यदि ऐसा व्यक्ति है, जिसके ऊपर बुरी आत्मा ने अपना वास कर रखा है, तो वो आत्मा उसका पीछा छोड़ देगी दोस्तों, ये सारी बातें आपको कहीं जाने को नहीं मिलेंगी, परन्तु हम केवल इसलिए आपको बता रहे हैं, कि आपका भला हो सके एक नीमबू के बारे में आप लोग सोच लीजिए, कितना ताकतवर होता है नीमबू इसी कारण पुराने समय के जो साधू संत महत्मा होते थे, वो नीमबू को जरूर अपने पास रखते थे, कि कब कहा नीमबू की जरूरत पढ़ जाए, और नीमबू से उस मंत्र तंत्र को हटा लिया जाए, अब आठ उपाए आपको बताने वाले हैं, संतान प्र उनकी संतान नहीं है, संतान के लिए उपाए कर थक चुकी है, तो ये उपाए लिख लीजिए, कहीं कागज पर उत्तरा फालगुनी नक्षत्र एक ऐसा समय होता है, जिसे बहुत शुब समझा गया है, निह संतान लोगों के लिए, यदि आप इस दिन भू के पौधे की लग चुके हैं, लाखों रुपए खर्च कर चुके हैं, यकीन मानिये केवल एक प्रक्रिया, ये लीजिए, आपके जीवन में आपको संतान की प्राप्ति अवश्य हो जाएगी, परंतु ये उपाए किसी विशेश शर्ज से पूच कर उनकी सलाह लेकर ही करें, क्योंकि हर के शरीर की प्रक्रिती अलग किस्म की होती है, तासीर अलग-अलग होती है, ना हुआ है धन की प्राप्ति, अचानक रुपए की प्राप्ति का उपाए, मतलब कह लीजिए, आपको कहीं से एकदम से रुपए मिल जाए, आप काला बाजारी करते हैं, आप सट्टा बाजारी करते हैं आप जंगल में गाये चराने जाते हैं खेतों में काम कर रहे हैं जो भी हो यदि आप यह प्रक्रिया कर लेते हैं जो हम आपको बताने जा रहे हैं तो यकीन मानिए आपको कहीं न कहीं से रुपया आ जाएगा या बिजनस में एक दम से रुपया आ जाएगा तो अपने उपर से हर शनिवार को, मतलब ये प्रक्रिया आपको 41 शनिवार तक करनी है, अपनी शाम को एक नीमबू 7 बार घुसमजा है, लगातार 41 शनिवार तक आपको 7 बार घुमा लेना है, फिर उसको एक लाल कपड़े में बांधना है, और किसी पीपल के पेड़ के नीचे गाड़ना है और ये अलग पीपल के पेड़ होने चाहिए, ऐसा नहीं है कि एक ही पीपल के पेड़ के नीचे आप गाड़ते चले जाए, 41 शनिवार को 41 बार आपको किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे नीमबू गाना है, यदि आप केवल इतना कर देते हैं, और आपकी क पाजारी में रुपया दुगना हो जाएगा, जो लोग नौकरी कर रहे हैं, उसी में से कहीं से आपको कमिशन मिल जाएगा, कुछ ऐसा हो जाएगा, या फिर आप लोगों की प्रॉपर्टी इतने बड़े दामों में बिक जाएगी, जिसका आपको अंदाजा नहीं था, तो ये यदि आपकर लेते हैं 41 शनिवार, अपने उपर से 7 बार नीबु घुमा कर पीपल के पेड के नीचे आते हैं,